So hello everybody, welcome back with another video. So आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं pronunciation rules, right. English read करते वक्त, ठीक है, english रीड करते वक्त जो वर्ड्स आते हैं उनको प्रोनाउंसिएट कैसे करना है, बहुत सारी बहुत ज़्यादा डिफिकल्टीज आती है। So hello everybody, welcome back with another video. So आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं pronunciation rules, right. English में english वर्ड्स को रीड करते वक्त बहुत सारे दिक्कत का सामना करना पड़ता है, जो हम आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं कि कौन से वर्ड को, किस वर्ड को, किस लेटर को कैसे प्रोनाउंसिएट करना है, उसका साउंड क्या होगा, ए टू जेड देखेंगे, ज़ीरो से हीरो तक का सफ़र। That means A to Z की आप वॉवेल लेटर्स क्या है, साउंड क्या है, consonant letter, sound, syllable, each and everything, ताकि आप बेसिक्स से आप जान सको चीज़ों को, एक्चुअल में है क्या चीज़, ठीक है। और देखो english जो है, english लैंग्वेज जो है एक्सेप्शन से भरी हुई, तो एक्सेप्शंस अलग हैं, जो रूल्स हैं जनरली फॉलो होते हैं english में, वो हम आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है और इस पर हम pronunciation के पर बात करेंगे और स्पेलिंग पर वीडियो ऑलरेडी बना रखी है, जा करके उसे देख लेना, ठीक है। चलिए फिर शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। देखो सबसे पहले तो हम ये देखिए, सबसे पहले, अच्छा मैं इसको बैक करता हूँ, हाँ वेरी फर्स्ट थिंग, सबसे पहले ये जानो कि english है क्या एक्चुअल में। english क्या है? english है लैंग्वेज, ठीक है। ये पता नहीं क्या है यार कि मैं लिख रहा हूँ, जब मैं ऑन करता हूँ तो ये अच्छे से लिखता नहीं है, और जब मैं ऑन नहीं करता हूँ, ऑफ करके चलाता हूँ तो बढ़िया चलता है, ठीक है। english क्या है? लैंग्वेज है। तो लैंग्वेज बनी कैसे है? कैसे? कुछ रिटर्न फॉर्म से मिल करके, कुछ स्पोकन फॉर्म से मिल करके, ठीक है, तब तो जाकर के लैंग्वेज बनी ना। केवल रिटर्न को थोड़ी बोल सकते कि लैंग्वेज है, या फिर केवल स्पोकन को, दोनों का मिक्सचर। तो अच्छा, रिटर्न में क्या है? रिटर्न की पहली यूनिट क्या है? First unit letter. Spoken की फर्स्ट यूनिट क्या है? साउंड। क्या है? साउंड। समझ में आई बात? <clears throat> लेटर्स कितने होते हैं आपको पता है, ठीक है, 26 होते हैं। पहले वॉवेल होते हैं, कॉन्सोनेंट होते हैं, तो 5 वॉवेल साउंड हो गए और कॉन्सोनेंट्स कितने हो गए? 21, ठीक है। ये चीज़ आपको पता है। दूसरी चीज़ आपको नहीं पता होगी, साउंड्स कितने होते हैं। ये भी दो ही, मतलब दो ही पार्ट में डिवाइडेड होते हैं, एक वॉवेल साउंड, एक कॉन्सोनेंट साउंड, ठीक है। अच्छा, वॉवेल साउंड कितने टाइप के होते हैं ये चीज़ देखोगे तो 20 साउंड के, 20 टाइप के होते हैं, और वॉवेल कॉन्सोनेंट देखोगे तो 24 होते हैं। टोटल मिलाकर के, सॉरी हाँ, टोटल 44 होते हैं और इधर टोटल 26 होते हैं, ठीक है। ये चीज़ जानना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि कन्फ्यूज़न यही रहती है, लोग केवल लेटर से स्टार्ट करते हैं, साउंड्स को देखते ही नहीं है। और साउंड्स बहुत बड़ा रोल मतलब अदा करता है किसी भी मतलब english के वर्ड्स को प्रोनाउंसिएट करने के लिए, चाहे ग्रामर में स्ट्रक्चर की बात हो, एनीवेयर, राइट। चलो पहले इसे इरेज करते, इतनी बात समझ में आई ना, ठीक है। अब देखते हैं, देखो वॉवेल जो लेटर्स हैं पता है 5 होते, 5 होते, लेकिन साउंड कितने? 20। ये चीज़ तो आप देख लिया। अच्छा, एक चीज़ याद रखना, vowel I mean sorry Y कभी कभी वॉवेल का काम करता है और कभी कभी कॉन्सोनेंट का भी वर्क करता है, दोनों तरीके से वर्क करता है अकॉर्डिंग टू सिचुएशन और किस कहाँ ये वाई जो लेटर है आया हुआ है।
फॉर एग्जाम्पल, अच्छा नेक्स्ट चीज़ आप देखो सिलेबल। सिलेबल बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। सिलेबल क्या होता है? अ सिंगल वॉवेल साउंड होता है, सिंगल वॉवेल साउंड। देखो साउंड की बात हुई, लेटर की बात नहीं है बेटा, साउंड की बात हुई है, ठीक है। जो साउंड होगा, एक वॉवेल का साउंड जो होगा वो एज अ यूनिट वर्क करेगा, एक यूनिट की तरह काम करेगा और उसी को हम बोलेंगे सिलेबल। फॉर एग्जाम्पल आप देखो बुक, अगर आप लेटर पे जाओगे तो यहाँ दो वॉवेल लेटर है, ठीक है, ओ ओ दो डबल डबल वॉवेल लेटर हो गए, लेकिन यहाँ एक ही साउंड दे रहा, ऊ का, ऊ का साउंड दे रहा, बुक, उक, ऊ का साउंड दे रहा है, तो यहाँ हमें एक ही सिलेबल मिला, क्योंकि एक साउंड, हमने क्या बात की, एक वॉवेल साउंड जो होगा वही हमारा सिलेबल बनेगा। वैसे दूसरा एग्जांपल आप देख लो रीडिंग, इसमें आप देखोगे एक वॉवेल लेटर, दो वॉवेल लेटर, तीसरा आई, ये तीन वॉवेल लेटर हो गए, लेकिन ये रीड कैसे कर रहा, री, ये एक हो रहा है तो ये एक वॉवेल साउंड हो गया। दूसरा डिंग, ये दूसरा वॉवेल साउंड हो गया, तो टोटल हमारे पास कितने हो, टू सिलेबल। अगर लेटर को देखते तो तीन है, लेकिन एक्चुअल में सिलेबल है क्या, वॉवेल साउंड, तो यहाँ दो वॉवेल साउंड आ रहे हैं, तो ये टू सिलेबल वाला वर्ड है, ठीक है। अच्छा सिलेबल भी दो तरीके के होते हैं, एक होता है स्ट्रेस्ड सिलेबल, ठीक है, और एक होता है अनस्ट्रेस्ड सिलेबल। स्ट्रेस्ड सिलेबल क्या होता है, जब कोई वर्ड आप बोलते वक्त ग्रेटर एम्फेसिस के साथ कोई भी वर्ड को बोलते हैं, प्रोनाउंसिएट करते हैं, उसका साउंड जब निकलता है ग्रेटर एम्फेसिस मतलब जोर दे करके, ठीक है, तो वो क्या होता है, स्ट्रेस्ड सिलेबल होता है। स्ट्रेस मतलब समझ रहे हो, स्ट्रेस मतलब जोर देना, खिंचाव, समझ रहे हो। अनस्ट्रेस्ड की बात करें तो जिसमें लेस एम्फेसिस होता है, कम जोर, कम मतलब बड़े इजीली बोल पाते हो आप, ठीक है, लेस एम्फेसिस, वो क्या कहलाता है, अनस्ट्रेस्ड सिलेबल। अब ये क्या वॉल्यूम की बात नहीं हो रही कि आप तेज़ से बोलोगे, वॉल्यूम में तेज़ है तो वो स्ट्रेस है और तेज़ नहीं है, धीमा है तो अनस्ट्रेस्ड है, ऐसा नहीं बाबू। यहाँ पिच की बात की जा रही है, कितने पिच से आप बोल रहे हो, ठीक है, वो क्रिकेट वाली पिच नहीं, यहाँ साउंड की जो एक यूनिट होती है पिच की बात हो रही है, वॉल्यूम की नहीं। फॉर एग्जाम्पल देखो लेजी, अब चाहे आपसे स्लो बोलो चाहे तेज़ बोलो, ले जो जाएगा लंबा ही जाएगा क्योंकि वो स्ट्रेस्ड सिलेबल है, समझ में आ रही बात, ठीक है। वैसे ही बॉटल, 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 बॉटल नहीं बोलेंगे, बॉटल, तो यहाँ जो पिच है हाई पिच है, तो ये वॉवेल साउंड, ये स्ट्रेस्ड सिलेबल है। वैसे ही क्वाइट, क्वाइट, समझ रहे हो। नेक्स्ट एग्जाम्पल टुडे में देखो, टू, टू को तो टुडे नहीं बोलेंगे, टुडे, टुडे, एकदम बहुत ही, बहुत ही लेजी, बहुत ही लेस एम्फेसिस हमने दिया, बहुत ही लेस जोर दिया हमने, तो ये हो गया अनस्ट्रेस्ड। वैसे ही संडे में डे, संडे, अब संडे तो नहीं बोलेंगे, संडे, तो डे जो हो गया अनस्ट्रेस्ड हो गया, अनस्ट्रेस्ड, समझ में आ रही बात, स्ट्रेस्ड क्या है, अनस्ट्रेस्ड क्या है, क्लियर है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो कुछ साउंड्स है, हालांकि मुझे हिंदी, ये जो हिंदी में अलग से लिखा हूँ, पहले मैं English से लिखा था क्योंकि English से ज़्यादा क्लियर होता है, लेकिन अब आप लोग हिंदी पे ही समझ पाओगे इसलिए मैंने हिंदी लिख दी है, ठीक है। वो जो भी जिसका हिंदी नहीं आ रही थी मैंने English से लिखी उसकी, ठीक है। तो ये एक कह सकते हैं लिंग्विस्टिक का भी पार्ट है, लेकिन अगर आप बेसिक से देखोगे तो कॉन्सोनेंट साउंड्स हमारे कितने हो गए जो हमने देखे थे, कितने थे, ट्वेंटी फोर, है ना, ट्वेंटी फोर, हाँ, तो ट्वेंटी वॉवेल साउंड थे। तो पहले हम कॉन्सोनेंट साउंड्स देखते हैं।
तो पहले प का उच्चारण आता है, जैसे कि पेट में देखते हो, टॉप में देखते हो। ब का उच्चारण जैसे बैट में देखते हो, टब में देखते हो। म का उच्चारण जैसे मैट में देखते हो, पाम में देखते हो, ठीक है। अच्छे से देखना जैसे मैं बोल के आ रहा हूँ। व का उच्चारण जैसे मैं विंड, वी, वी और वी दोनों में डिफरेंस है, ठीक है। भा वाला नहीं, जिसमें भा थोड़ा मिक्स है वो वाला नहीं है, ये वा वाला है, वा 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 में टच होता है, वा में टच नहीं होता, ठीक है। तो ये वा वाला है, ऑलवेज ऑलवेज विंड, वो वाला वा। फा, फा कौन सा है? फा वाला, फा वाला नहीं, फ फ फ वाला, ठीक है, जिसमें ये डॉट लगा होता है। फ्रंट, लीफ, लीफ नहीं बोलेंगे, लीफ बोलेंगे, फ्रंट बोलेंगे, ठीक है। साउंड्स पहले देख लो फिर आगे देखते हैं। ये कौन सा भा वाला है, व। अब मुझे देखो, वही तो बोला था मैं, मुझे हिंदी, इसमें हिंदी लिखना ही मतलब अजीब सा है, क्योंकि हिंदी केवल फिक्स है, लेकिन english में तो कुछ अलग लेटर मिला करके अलग उसका एक, एक तो एक यूनिट है, एक, मतलब एक ऑर्गेनाइजेशन कैसे कि मतलब इसे चेक करने के लिए साउंड्स को IPA इंटरनेशनल फोनेटिक अल्फ़ाबेट, तो वो अलग से उन्होंने साउंड्स की यूनिट दी है, तो वो अलग से english की आती है, लेकिन आपको समझाने के लिए मैंने हिंदी में लिखा है, ठीक है। फिर था का उच्चारण थिंक, टी थ थ, ठीक है। फिर द का उच्चारण दिश, विद, कभी कभी बहुत से लोग विथ पढ़ते हो, लेकिन ये गलत है, विथ नहीं होगा, थिस नहीं होगा, ठीक है, दिश, विद, ये, ठीक है। टा का उच्चारण सिर्फ ट्रंक में आता है, जैसे वॉट में आता है, एकदम रियल वाला टा। फिर है डा का उच्चारण जैसे जो डोज में आता है, वर्ड में आता है ड। फिर सा का उच्चारण जो कि सेब में आता है, श, वो अलग है, श, वो आगे देखेंगे, लेकिन स सरौता वाला शा, वो सेब अलग है, सेब केस, ठीक है। फिर एक जा आता है जस्ट, जस्ट नहीं है, just real, just, dose, dose नहीं डोज। फिर ना का उच्चारण नीट में जो आता है, विन में जो आता है। ल का उच्चारण जो लाइक में आता है, एकदम रियल वाला विल. फिर रा का उच्चारण जो रेस्ट में आता है, टॉर्च में देखने को मिलता है। वैसे शाह का उच्चारण, शाह आ गया नहीं तो कौन सा वाला, शेंटी वाला शाह, ठीक है। श, सूज, कुशन, कुशन, कुशन नहीं कुशन, ठीक है। फिर इसके बाद जा का, जा का साउंड, जैसे ये वाला जा दूसरा था, ये दूसरा है, तो इसमें क्या हो जाएगा, वो जा था, ये जा है, जा, ठीक है। जैसे कि बीज में मिलता है, बीज, मीजर, ये वाला साउंड, ठीक है। चा का साउंड कैच, पैच, चा का साउंड, ठीक है। फिर है ज, अब देखो इसका समझ में नहीं आ रहा था मुझे कि कैसा मैं हिंदी से लिखूँ, तो फिर मैंने लिख दिया ड और ज आ जाएगा, बैज, बैज, ज, ज, ज है जा ही, ठीक है। लेकिन उसके आईपीए की जो यूनिट्स है डिफरेंट है, ठीक है। उसे जब लिंग्विस्टिक्स में आप पढ़ोगे ना तो बहुत डीप लेवल पे जाएगा, तब, तब समझ में आता है। बेसिकली आप नॉर्मली english पढ़ने के लिए इसे समझ लो। यॉ का उच्चारण यॉक, यॉन्डर, ठीक है। क का उच्चारण कीप, ग का उच्चारण गेम, और ये अंगा का उच्चारण है, अंगा आता है ना हिंदी में, अंग, सिंग, विंग, ऐसे हा का उच्चारण, ठीक है। तो ये कॉन्सोनेंट साउंड हो गया। वैसे ही वॉवल साउंड है, जिसे आ का उच्चारण कटर बटर में देखते हो, अ अ, इसमें अ, रा का थोड़ा सा थोड़ा सा एकदम साइलेंट आता है, और पार्क, फार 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 नहीं है वो, फार, पार्क नहीं है, पार्क पार्क, राइट। ऐसे ए, बैट, फ़ैन, जैसे ओ ओ का उच्चारण गॉगल, फॉग, फिर है मोर, ओ का उच्चारण वॉर्म, मोम, ऐसे, ठीक है। बर्ड, वॉर्म, पेट, जैसे पेट में आता है ए का उच्चारण पेट, टेन, वैसे वेंडर और मॉनिटर, ठीक है। फिर सिट, ए का उच्चारण छोटी का, फिर बड़ी का थीम, फ्लीट, वैसे छोटा हो बड़ा हो, मतलब ऐसे करके पूरे क्या है साउंड से, वोवल साउंड से आप देख लो कि मैंने हिंदी से भी लिखा है, इन्हें आप पढ़ लो। और ये ईजी वाले वर्ड से बहुत ही मतलब छोटे छोटे वर्ड से इन्हें आपने पढ़ा भी है। तो ऐसे जो होते हैं साउंड्स होते हैं, बेसिक चीज़ बता रहा था। अब आगे बढ़ते हैं हम रूल्स पे अपने, ठीक है। पहला रूल क्या बोलता है, अगर वर्ड जो है उसमें एक वॉवेल यूज हुआ है, एक वॉवेल यूज हुआ है तो एक छोटा सा शॉर्ट वॉवेल साउंड देगा, ठीक है। पहला रूल, जैसे कि देखो आ, ये देखो कहाँ गया, हाँ, जैसे देखो पेन, बैट, एक ही वॉवेल साउंड यूज हुआ, bed, bell, hat, lip, hot, put, cut, bus, तो एक वॉवेल साउंड दिया, सिंपल सा वर्ड आ गया। लेकिन अगर इसी वर्ड को, इसी वर्ड को हम क्या करें, इन्हीं में अगर ई ऐड कर दें, लास्ट में हम ई ऐड कर दें, ठीक है, तो ई ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, ई हो जाएगा साइलेंट, ई हो जाएगा साइलेंट, और इसके पहले वाले जो ये वॉवेल्स आए हैं ना, ये वाले वॉवेल्स, ये इनको दे देगा वो लॉन्ग वॉवेल, इनको वो जोर दे देगा। ये ई का आना ये खुद तो साइलेंट हो जाएगा, लेकिन इनको लॉन्ग प्रेस दे देगा, ठीक है। समझो कैसे, जैसे कि ये देखो, जैसे फॉर एग्जांपल लिखा है सी ए के अगर होता तो कैक पढ़ते, लेकिन ई आ गया तो खुद तो साइलेंट हो गया, लेकिन इसको जोर दे दिया तो बन गया केक। वैसे ही एच ओ पी आप हॉप पढ़ते, लेकिन ई आ गया तो खुद साइलेंट होकर के इसको जोर दे दिया होप। तो आपको ऐसे याद रखना, लास्ट में अगर ई आ रहा है तो कैसे आपको मैनेज करना है कि लास्ट वाला जो प्रोनाउंसी वॉवेल होगा वो लॉन्ग वॉवेल साउंड देगा। वैसे ही टैप पढ़ते, टी ए पी टैप, लेकिन ई आ गया तो टेप, ठीक है। वैसे ही R O P rop, rope, shape, base, rape, apple, ऐसे टाइप के जो वर्ड्स हैं जो लास्ट में ई साइलेंट रहते हैं और बीच में जो वॉवेल आ जाता है उसे लॉन्ग वॉवेल देते हैं। तो ऐसे आप इन वर्ड्स को पढ़ सकते हैं, ठीक है, ऐसे पढ़ेंगे, ईजी है। दूसरा रूल क्या बोलता है, two consecutive vowels. Consecutive vowels क्या होते हैं, दो वॉवेल जो होंगे मित्र होंगे, मतलब अड़ोस पड़ोस पे रहेंगे, ठीक है, वॉवेल ही वॉवेल। तो वो क्या करेंगे, एक वॉवेल को लॉन्ग वॉवेल साउंड देंगे, एक दो वॉवेल साउंड होंगे लेकिन एक वॉवेल वॉवेल को लॉन्ग वॉवेल साउंड देंगे। कैसे, जैसे कि देखो, जैसे टी ई ए दो वॉवेल साउंड है लेकिन ई को बड़ा लॉन्ग साउंड दे रहा है, टीम। वैसे ही आर ए दो वॉवेल साउंड लेकिन ए को बड़ा लॉन्ग साउंड दे, साउंड देगा, रेन। वैसे read, smooth, beat, feel, meet, meal, ऐसे करके वर्ड जो है दो, जो दो कॉन्जिक्यूटिव वॉवेल, ठीक है। कभी कभी क्वेश्चन ऐसे बन जाता है व्हाट इज कॉन्जिक्यूटिव वॉवेल, तो याद रखना दो वॉवेल जो होंगे इकट्ठा होंगे वो कॉन्जिक्यूटिव वॉवेल कहलाएंगे। समझ में आई बात? आगे देखते हैं।
नेक्स्ट रूल क्या बोलता है भैया कि डबल कॉन्सोनेंट अगर होगी तो उसके आ, पहले आने वाला जो वॉवेल होगा shorten the vowel before them, मतलब जैसे एक ये कॉन्सोनेंट एक ये कॉन्सोनेंट, इसके पहले जो वॉवेल आएगा तो अगर ये दो कॉन्सोनेंट इकट्ठा आ गए तो ये जो वॉवेल है जो लॉन्ग साउंड दे रहा था इसको शॉर्ट कर देंगे। हाँ आगे देखो कैसे बताते हैं, इसको पहले इरेज कर दें फिर हम बताते हैं, इसको ब्लैक कर लें क्या। हाँ देखो मैट, अब देखो मैट पढ़ रहे थे हम, मैट जो सिलेबल स्ट्रेस्ड था, अब यहाँ क्या हो जाएगा, डबल टी होता है मैटर, मैं एकदम इजी हो गया, लेस हो गया मैटर, ठीक है। वैसे देखो काइट पढ़ रहे थे, स्ट्रेस्ड सिलेबल था, ठीक है, खींच के पढ़ रहे थे, लेकिन लॉन्ग लॉन्ग साउंड आ रहा था, लेकिन यहाँ डबल टी आ गया ना तो इसको शॉर्ट कर देगा, किटन, देखो छोटा की। वैसे इसमें देखो लेटर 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 पढ़ रहे थे, अब वैसे डबल टी आ गया, लेडर लेडर लेटर, ठीक है। वैसे डाइन, डाइन को क्या पढ़ा, डाइन को पढ़ा, अब देखो डाइन खींच के जा रहे हो लेकिन यहाँ डबल एन हो गया तो डिनर, समझ रहे हो बात को। एक हो जैसा हो, ये हो गया होप पढ़ते हो आप, होप, लेकिन यहाँ डबल पी करते हो हॉप्ड हॉप्ड हॉप्ड, ठीक है, समझ में आई बात। ऐसे जब डबल कॉन्सोनेंट होंगे उसके पहले वॉवेल साउंड आएगा, वॉवेल वर्ड आएगा, तो वो वॉवेल वर्ड साउंड क्या हो जाएगा, शॉर्ट हो जाएगा। समझ में आई बात। आगे बढ़े, ये कहा क्या, हाँ, double consonants are pronounced as a single letter. अब ये तो हालांकि बेसिक्स है, आपको पता होगा, ठीक है, बहुत ही बेसिक है कि जो डबल कॉन्सोनेंट लेटर आएंगे उन्हें सिंगल के तरह पड़ेंगे, या नहीं जैसे आर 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 आ गया, सॉरी आर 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 आ गया तो र पढ़ दिए, ट ट ट ऐसे पढ़ दिए, डी डी ऐसे नहीं पढ़ोगे, ठीक है। दो भले डबल कॉन्सोनेंट हो लेकिन उन्हें एक ही बार पढ़ा जाएगा। फॉर एग्जाम्पल एम्बेरस्ड, अब र साउंड जो है यहाँ, एक सेकेंड में अब रेड कलर ले लूँ, हाँ, तो र साउंड जो है इसे क्या कर, आर से कर दिया, मतलब र एक बार ही आया। वैसे स्मॉल, स्मॉल नहीं करेंगे, ल ल ल ल नहीं, स्मॉल एक बार ही, ठीक है। वैसे बैटर, जैसे बैटिंग करता बैटर, वैसे ही, अरे मैंने अल्लाह क्यों लिख दिया, हाँ ट होगा, ठीक है। बटन, देखो ट एक ही साउंड दिया है, वैसे सम डबल है लेकिन साउंड एक ही दे रहा है, तो याद रखना है जब डबल कॉन्सोनेंट हो गए किसका वो देंगे, मतलब एक ही एक ही कॉन्सोनेंट साउंड का एग्जांपल देंगे। और इसके साथ साथ डबल कॉन्सोनेंट अगर तो उसके पहले अगर कोई वॉवेल है, अगर कोई वॉवेल है तो वॉवेल को क्या कर देंगे, शॉर्टन कर देंगे। नेक्स्ट है अगर अगर टी डबल टी आ गए हैं तो उन्हें एज अ डी प्रोनाउंसिएट करते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं बाबू, अगर डबल टी आ गए हैं तो उन्हें कैसे साउंड करेंगे, कैसे पढ़ेंगे, वो ड की तरह। अच्छा जो मैं अभी बोल रहा हूँ इसे ध्यान से देखना, क्या होता है, हम क्या करते हैं एकदम देसी वाली english पढ़ते हैं, देसी वाली english एकदम रियल रियल जो लिखा हुआ है हिंदी के थ्रू english पढ़ते हैं, इसलिए गलत pronunciation जाता है, गलत रीडिंग होती है। और इसी वजह से हमारी जो english की इन्फ्लुए सॉरी क्या बोलते हैं, फ्लुएंसी, इन्फ्लुएंसी बोल दिया था मैं, फ्लुएंसी जो होती है ना, फ्लुएंसी इंप्रूव नहीं होती, क्योंकि हम रियल एकदम रॉ english पढ़ते हैं। भाई लिखा, जैसे लिखा ये लिखा, देखो बटन तो पूरा पढ़ते हैं बटन नहीं बटन बटन लिखा, ये क्या लिखा, ये क्या लिखा बताओ, क्या पढ़ोगे अब? र वाली आर यू गोइंग, नहीं आर यू गोइंग नहीं तो are you going, are you going, I am coming, ऐसे मतलब शॉर्ट, जितना आप शॉर्ट करोगे उतना फ्लुएंसी आपके english में देखने को मिलेगी, उतना शार्पनेस देखने को मिलेगा। तो अब डबल टी, हाँ वही देख रहे थे हम, डबल टी अगर हो तो डी पढ़ते हैं, जैसे कि बेटर अगर लिखा तो इसे क्या पढ़ेंगे, बिड़, इसे क्या पढ़ेंगे फ्लुएंसी में, मतलब इंप्रूव करने के लिए बिड़। वैसे बिटर का बिड़, वैसे लेटर का लेडर, सटर का शड, बॉटम का बॉटम, ठीक है। तो ड pronunciation होता है, समझ रहे हो बात को। अब ऐसे मत पढ़ना बेटर को बेडर, ऐसे गलत हो जाएगा, बिटर का बीडर, ऐसे नहीं, लेटर को लेडर, सटर को सडर, ये इनकरेक्ट हो जाएगा। मतलब वो समझो ना, इसलिए है ताकि फ्लुएंसी आए जल्दी से बोलने के लिए, बिड बिड लेडर शड बॉटम, ऐसे जल्दी से लाने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट, इसमें ज़्यादा कंफ्यूजन होता है, बहुत ज़्यादा आप रूल्स देखोगे इसके कि सी जो होता है ना, एक्चुअल में जो उसका साउंड होता है का होता है, इतना समझ लो तुम। लेकिन अगर सी के बाद आई ई वाई, आई ई वाई आ रहा है, ठीक है, तो हम क्या प्रोनाउंसिएट करेंगे, सा, एस मतलब शा, शा, शा प्रोनाउंसिएट करेंगे, स बोलेंगे, स पढ़ेंगे उसे सी को। लेकिन अगर उसके बाद ए ओ यू कोई भी आ जाए या फिर कोई कॉन्सोनेंट आ जाए, उसे क पढ़ेंगे, ठीक है, क्या पढ़ेंगे, क पढ़ेंगे। देखो जैसे कि देख लो, सी के बाद ई आया, देखो सी के बाद ई आएगा तो क्या पढ़ेंगे, सा, तो इसे इसलिए इसे पढ़ते हैं सेंट। सी के बाद आई आया इसलिए इसे पढ़ते हैं सिटी। सी के बाद एल आया तो ये तो डायरेक्ट कॉन्सोनेंट हो गया, तो हो गया क्लास। सी के बाद ये कॉन्सोनेंट है क्रॉस, बैक, इसमें भी consonant S C E N T. C के बाद ई आया तो देखो एस है, फिर इसके बाद सी ई है ना, तो होता ना स्केंट पढ़ दे, लेकिन नहीं, वो शेंट ही पड़ेगा क्योंकि सा pronunciation है। वैसे एक्यूज, अब देखो सी के बाद यू आया, देखो यू, कभी कभी कंफ्यूज क्या होते हैं कि हम अपने से रूल बना लेते हैं, अच्छे से पढ़ते नहीं, बस ऊपर ऊपर का देख लेते हैं, अरे क्या हुआ कि वॉवल साउंड आएगा सी के बाद तो हम क्या करेंगे भैया, उसे सा पढ़ेंगे, तो यू को भी वॉवल साउंड समझ लेते हैं, आई ई के साथ गिन लेते हैं, तो इसको भी क्या पढ़ एस यूज, ठीक है, एक्सयूज गलत हो जाएगा, ठीक है। ये क्या होगा, यू ओ ए कुछ भी आए एक्यूज, जैसे फॉर एग्जाम्पल कैट देख लो, ठीक है, तो सी के बाद ए आया ना पर वॉवल साउंड, तो क पढ़ रहे हैं। वैसे एक्सेंट, अब देख इसमें देखो सी क्या है, अकेला सी क का उच्चारण कर रहा है, लेकिन इसके बाद सी के बाद ई आया है तो क्या हो गया, वो शा का उच्चारण पड़ रहा है, इसलिए एक्सेंट, ठीक है। अगर यही अगर यू की जगह आई मान लो ई होता तो एक्सीज, एक्सीज होता, समझ रहे हो। स्टैटिक, ये आई सी मतलब सी अलग है तो ये सी का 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 उच्चारण करेगा, ठीक है। समझ में आई बात, क्लियर है ना। चलो अब एक चीज़ और है, ये हालांकि स्पेलिंग का रूल है, स्पेलिंग वाले वीडियो में मैंने बताया है, ये pronunciation वाला वीडियो है, स्पेलिंग वाला अलग से जा करके देखना ना। और ये आपके लिए वोकेबलरी को, वोकेबलरी के लिए बहुत हेल्प करता है स्पेलिंग वाला, ठीक है, कि कौन सी वोकेबलरी फॉर एग्जांपल एग्जाम में आ जाती है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में, तो जब आप वोकेबलरी कोई लिख रहे होते हो तो इसकी स्पेलिंग भूल जाती है, तो उसके लिए वो वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। अच्छा, इसमें देखते हैं, जब भी सी के बाद ई आई आए तो उसका उच्चारण सी ए नहीं बनेगा या की ए कुछ नहीं, डबल ई का उच्चारण देगा, डबल ई का साउंड देगा। फॉर एग्जाम्पल रिसीव, रिस, इसे क्या रिसीव नहीं पढ़ेंगे, नहीं तो रिसीव पढ़ेंगे, रिसीव बड़ी की मात्रा आएगी, बड़ी बड़ी का साउंड देगा, ठीक है। वैसे ही सीलिंग, ठीक है, तो क्या है, सी के बाद आई ई आई आ रहा तो इसे शा मतलब बड़ी का साउंड देंगे। Okay, moving on to the next, that is T I O N. अच्छा, ये क्या होता है, टी आई ओ एन सा का उच्चारण देता है, शा का साउंड देता है, एस एच। अब इसमें तीन सा तीन कॉन्सेप्ट है, कहीं कहीं सी आई ए एन आता है, कहीं कहीं टी आई ओ एन आता है, कहीं कहीं एस आई ओ एन आता है, सभी में हम इकट्ठे देख लेते हैं, ठीक है। तो क्या होता है, जब लास्ट में सी और एस सी आए तो सी आई ए एन जोड़ेंगे, जब लास्ट में डी और एस ई आए तो हम एस आई ओ एन जोड़ेंगे, लेकिन जब में जब लास्ट में टी और टी ई आए तो इसमें हम क्या जोड़ेंगे, टी आई ओ एन जोड़ेंगे, ठीक है। ये हालांकि स्पेलिंग का फंडा है, मैंने इसमें ऐड कर दिया है, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो, ऑपरेशन पढ़ेंगे इसे, ऑपरेटियोन नहीं पढ़ेंगे, कॉपरेशन पढ़ेंगे, कॉपरेटियोन नहीं पढ़ेंगे, ठीक। Corporation, separation, immigration, registration, consideration, imagination, ऐसे करके हम क्या पढ़ते हैं, शन। अच्छा, इसमें ये वाला सा मत पढ़ देना, सन, इमेजिनेशन है, मैजिशियन, मैजिशन, ऐसे नहीं पढ़ते, इलेक्ट्रीशियन नहीं, इलेक्ट्रीशियन, फिजिशियन, इमेजिनेशन, शा, शेंटी वाला शा, ठीक है। चलो आगे देखो, एक और रूल क्या बोलता है कि साइलेंट जी के पी बिफोर एन, एन से पहले अगर ये आ रहे हैं जी के या फिर पी, तो भैया एन लीडर है, मतलब एन को बोला जाएगा, इन सबको साइलेंट कर दिया जाएगा, इन सबको भगा दिया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल देख लो, जी एन ओ एम ई, तो एन के पहले जी आया ना तो ये साइलेंट हो जाएगा। अब देखो कंफ्यूज ये मत होना कि अगर जी के पी आएगा तो एन साइलेंट हो जाएगा, कंफ्यूजन यहाँ भी होगा, नहीं नहीं नहीं, उल्टा है, एन आया तो ये सब साइलेंट होंगे, समझ रहे हो। जैसे इसमें देखो एन आया तो ये सब साइलेंट हो गए, तो ये बनेगा नोम, गोम नहीं। वैसे यहाँ देखो K N I G H T, तो एन आया तो के साइलेंट होगा, ना कि एन, तो नाइट, ठीक है। K N O W L E D G, इसमें भी देखो एन आया तो के साइलेंट होगा, नॉलेज, यहाँ भी निमोनिया। अच्छा देखो सभी केस में, सभी जितने भी रूल्स मैं बता दिया और जो बताने जा रहा हूँ, इन सब में एक्सेप्शंस अलग है, कुछ वर्ड्स ऐसे मिलेंगे जो कि इन रूल से मैच नहीं खाएंगे, तो एक्सेप्शन केसेस होते हैं। फिर किसी एक वीडियो में मैं बता दूंगा जिसमें एक्सेप्शन केसेस वाला भी होता है, ठीक है। अच्छा, कभी कभी जब पी के बाद एस आएगा तो हमेशा पी जो होता है साइलेंट रहता है, ठीक है। पी के बाद एस आएगा तो पी साइलेंट रहेगा। जैसे for example psychology, pseudo P starting में, शाम, शाइकी, सोरेसिस, साइकोपैथ, तो पी जो है साइलेंट है। क्लियर है भाई, इतना याद रखना, ठीक है ना। इन रूल्स को अच्छे से देख लेना, स्क्रीनशॉट लेना। आगे बढ़ते हैं। दूसरा फंडा क्या बोलता है, जब कोई भी नाउन का प्लूरल बनाते हैं, किसी भी चीज़ का प्लूरल बनाते हैं, क्या याद रख रहे हो, क्या देख रहे हो, प्लूरल बनाते हैं और फिर एस लगाते हैं, प्लूरल बनाते हैं एस लगाते हैं, केवल एस नहीं, प्लूरल के साथ वो एस लगाते हैं, तो वो एस को हम ज पढ़ते हैं, ज पढ़ते हैं, समझ रहे हो क्या बोल रहे हैं, ज पढ़ते हैं, सा नहीं पढ़ते। फॉर एग्जाम्पल ये देखो स्लग, इसका प्लूरल बना है स्लग्स, स्लग्स नहीं स्लग्स, वैसे फ्लावर्स नहीं, फ्लावर्स नहीं, फ्लावर्स, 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 मतलब जा पूरा जा, रियल वाला जा नहीं, तभी साउंड बताया ना, तभी मैं वहाँ साउंड बता रहा था कि साउंड क्या है, ठीक है, तभी मैं वॉवल के साउंड, कॉन्सोनेंट के साउंड बता रहा था, ठीक है। तो यहाँ रेसेज, रेसेज, वो जा के जा के नीचे बिंदी वाला जा है, races, buses, boxes, says, changes, kisses, और ये अलग चीज़ हो जाएगी। दूसरा इसमें क्या है, एस का ही फंडा क्या है, जब एस दो वॉवेल के बीच में, वॉवेल के बीच में फंस जाएगा एस, तब हम उसे, तब भी उसे हम क्या पढ़ेंगे, ज। दो वॉवेल के बीच में, जैसे यहाँ देख लो ओ वॉवेल है, ई वॉवेल है, उसके बीच में आ गया एस, तो दोज पढ़ते, दोस नहीं पढ़ेंगे। देख रहे हो, ये रूल होता है। अब दोस इसको क्या है, हम अपन हमेशा से पढ़ते आए, मतलब ईजी सुनते सुनते बनने लगा, लेकिन कॉन्सेप्ट पता ही नहीं था कि इस वजह से इसे पढ़ते हैं। लेकिन बहुत से बच्चे ऐसे हैं जिनको ये आइडिया नहीं रहता, ठीक है, इसे भी दोस्त पढ़ते हैं, दोस्त की जगह दोस्त ही पढ़ते हैं। तो आपको याद रखें कि जब एस के पहले और एस के बाद कॉन्सोनेंट सॉरी वॉवेल साउंड आए और वो बीच में फंसे तो हम उसे ज़ा पढ़ेंगे। जैसे कि देख लो यहाँ, रोज नहीं पढ़ेंगे, रोज़ पढ़ेंगे, लेसर नहीं पढ़ेंगे, लेज़र पढ़ेंगे, इरेजर नहीं पढ़ेंगे, इरेजर पढ़ेंगे, एक्सरसाइज नहीं पढ़ेंगे, एक्सरसाइज पढ़ेंगे, वॉइस नहीं पढ़ेंगे, वॉइस पढ़ेंगे, वैसे ही सनराइज नहीं पढ़ेंगे, सनराइज पढ़ेंगे। समझ में आई बात, क्लियर है ना? चलो आगे बढ़ते हैं। अब एक्स के pronunciation देख लेते हैं। X, you can call me X. Okay, X के pronunciation क्या है, जब भी अनस्ट्रेस्ड सिलेबल के पहले आता है बाबू, ये एक्स जो है अनस्ट्रेस्ड सिलेबल के पहले या फिर बाद में, या फिर ये कह सकते हैं जब लेटर एक्स से एंड होता है, मतलब वर्ड कोई कोई भी वर्ड एक्स लेटर से एंड होता है, तब उसका pronunciation क्या होगा, क्स, क्स, क्स होगा, ठीक है, क्स होगा। जैसे books, क्स, ऑक्स, क्लाइमैक्स, मैक्स, फैक्स, क्स, क्स आ रहा, वैक्स, तो क्सा का साउंड आ रहा है, वो क्या होता है जब लास्ट में आता है, या फिर अनस्ट्रेस्ड सिलेबल, ये छोटे छोटे वैक्स, फैक्स, मैक्स, क्लाइमैक्स ऐसे, ठीक, मैक्स, देखो क्लाई तो ये ये स्ट्रेस्ड हो गया, लेकिन मैक्स ये अनस्ट्रेस्ड है, इसलिए इसको क्सा का साउंड देंगे। वैसे ही कि, किसी किसी वर्ड्स में कभी कभी ग्जा का साउंड मिलता है देखने को, ग्जा, वो क्या होते हैं, स्ट्रेस्ड, स्ट्रेस्ड सिलेबल वाले वर्ड होते हैं, स्ट्रेस्ड, जैसे कि एग्जैक्ट, एग्जैजरेट, ठीक है, एग्जैक्ट, तो इसमें इसलिए क्या आ गया, एग्जा, एग्जा, ये वाला साउंड एग्जा, ठीक है। For example example, exit, exit, executive, exi, इसे एक्सिक्यूटिव नहीं पढ़ेंगे, executive, exam, examiner, exhibit. Clear है, समझ में आ रही बात? चलो आगे देखते हैं। तिगधा तिगड़ा हम, नेक्स्ट भैया, और है, और है एक्स के और रूल है, जब कोई भी वर्ड एक्स के, आई मीन वर्ड के बिगिनिंग में एक्स आए या फिर कोई भी वर्ड एक्स से स्टार्ट हो तो उसे हम जा पढ़ते हैं, मतलब एक्स को जा पढ़ते हैं। जैसे जाइफोन, जीरोक्स, ठीक है, जाइलोफोन, जीनोलॉजी, तो इसे एक्सोलोनोलॉजी नहीं पढ़ेंगे। अच्छा, कुछ एक्सेप्शन है, जैसे एक्स रे आ जाता है, ठीक है, एक्स मस आ जाता है, क्या यार, तो ये एक्स जो ना, तो ये अलग है, इसलिए एक्स पढ़ते हैं, इसे नहीं जीरे ने मत कर देना, जी मैक्स ने मत कर देना, ठीक है। जब साथ में एक्स आए स्टार्ट बिगिनिंग ऑफ वर्ड की, तब हम उसे जा पढ़ते हैं, ठीक है ना। इसीलिए बोला था कि english वर्ड हिंदी के थ्रू english मुश्किल है, लेकिन अगर आप मीनिंग के थ्रू जाओगे तो english आज आसानी से पढ़ लोगे। Various pronunciation of Y, Y का pronunciation जैसे कि अगर Y is function as the vowel, only vowel in the word. अब किसी वर्ड में वाई, मैंने बताया था ना, वाई कॉन्सोनेंट की तरह भी काम करता है, वॉवेल की तरह भी काम करता है, वॉवेल की तरह भी कॉन्सोनेंट की तरह। तो अगर किसी वर्ड में वाई जो है एज अ वॉवेल वर्क कर रहा है और वो लास्ट में आ रहा है, ठीक है, और वो वन सिलेबल है, तो वो क्या, कैसा, क्या उच्चारण देगा, आई, आई का उच्चारण देगा। जैसे कि देख लो, ये देखो वाई जो है यहाँ कोई वॉवेल नहीं दिख रहा, लेकिन यहाँ क्या है, वाई अपने आप में itself it is working as a, it is acting as a vowel sound, ठीक है। Sky, fly, dry, by, by, my, Y, sly, fry, cry, इनमें देखो कहीं वॉवेल साउंड नहीं, वॉवेल लेटर नहीं है, लेकिन vowel sound Y as a as a vowel sound ही दे रहा है और ये अपने आप में लास्ट में एंड में आ रहा है, ठीक है। तो हम इनको कैसे साउंड करेंगे, इसको कैसे, आए। बहुत से बच्चे, मतलब अगर ये बच्चे देख रहे हैं तो उनको कन्फ्यूज़न होता है बिगिनिंग में, या फिर बड़े भी बिगिनिंग में जब ये कॉन्सेप्ट नहीं पता होते तो उसको क्या पढ़ते हैं, फ्राई को फ्राया पढ़ देंगे, क्राय पढ़ देंगे, क्रिया पढ़ देंगे, व्या पढ़ देंगे, मी पढ़ देंगे, बी पढ़ देंगे, तो बहुत सारी कन्फ्यूज़न होती थी। इस चीज़ को आपको याद रखना है। ओ भाई साहब इतनी गर्मी। हाँ आगे देखो, if Y ends in a multiple syllabic words, मतलब अभी तक एक सिलेबल वर्ड थे ना, अब मल्टीपल सिलेबिक वर्ड, ठीक है, मल्टीपल मतलब बहुत सारे सिलेबल, मतलब बहुत सारे वॉवेल साउंड्स, एक से ज़्यादा, ठीक है, तो वो कैसा उच्चारण देगा, डबल ई का उच्चारण देगा, या फिर बोल सकते हैं another vowel, then the Y makes the E long vowel sound, double E मतलब बड़ी ई का साउंड। जैसे कि हैप्पी, देखो एक वॉवेल हो गया, दूसरा वॉवेल, तो हैप्पी, देखो आई एक हो गया, दूसरा एक हो, हो गया, तीसरा टी टी, तीन चार वॉवेल, मतलब बहुत सारे सिलेबल है, तो इसे आइडेंटिटी पढ़ेंगे, स्टडी पढ़ेंगे, पेनी पढ़ेंगे, कैंडी पढ़ेंगे, जेली पढ़ेंगे, फॉगी पढ़ेंगे, फॉग नहीं, जैसे इसमें लिखा आई आ गया तो फॉगी आए, वेराए नहीं, इसमें कई सारे, मतलब देखो ना, एक, एक सिलेबल हो गया, दूसरा सिलेबल, एक सिलेबल से ज़्यादा आए का उच्चारण कब आता है, जब एक सिलेबल हो, ठीक है, और कुछ, कुछ एक्सेप्शन अलग बात होती है। हैप्पी वो हो गया, बेबी, बैटरी, चेर, कैरी, चेरी, चिली, ठीक है, तो मल्टी सिलेबिक वर्ड्स में वाई जब लास्ट में आता है तो बड़ी का साउंड देता है, ठीक है, डबल ई का साउंड।
आगे देखो, कुछ वर्ड्स में जब Y middle of the word आता है तो छोटी ई का साउंड देता है, जैसे कि सिस्टम, सिंबल, ठीक है, rhythm, mystery, physique, gypsum, crypt, ठीक है। तो कुछ ऐसे, कुछ ऐसे भी रूल्स होते हैं, ठीक है। So this was all about the video, ठीक है। इसमें इतने ही रूल्स हैं, मैं, मुझे लगा और भी होंगे, ठीक है। तो इसमें आपने देखा ये pronunciation के रूल है, इसके बाद हम ग्रामर सॉरी स्पेलिंग के रूल्स भी हमने डाल दिए, तो उससे जाकर के देख सकते हो। I hope you like the video, if you like the video please hit the like button and do subscribe for more updates.